तो गाइस क्या हल चाल स्वागत है एक बार फिर से रेंच सेमिलेटर के मज़ेदार एपिसोड में तो बाई जैसे की देखो लास्ट टाइम हमने अपना एक मुर्गी यानी चिकन फार्म बनाये था बहुत ही ओसम इसमें हर तरीके के हमने घर बना दिये थे फूड और पानी क उस सारे में ट्राइ करूँएं यहां पे रख दूँ ताकि और भी मुर्गियां हो जाए और अपने आप और भी सारे बहुत सारे चिकन अपने आप पैदा हो जाए ना उससे पहले मैं क्या गनता हूं न 12 सारे चिकन से हैं इनको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ एक जगा पे उसके लिए मुझे चाहिए होंगे कुछ बॉक्स तो एक काम करता हूँ मेरे पास गाड़ी तो है मैं ट्रॉली से लेकर आ जाता हूँ थोड़े बॉक्स जिससे हमें थोड़ा सा असान हो जाएगा काम करने में और यहां पे देखो बहुत सारे पि जो समान है कंक्रीट बचा हूँ अब यहां पर क्या कर रहे हैं इसके अंदर भी पड़े हूए बाइस साब कंक्रीट थो हमारे बास बहुत था 50 50 50 बहुत कंक्रीट था हम फालतु में लेया यहां पर कोई बात नहीं वेरा उसमें पड़ा रहे हैं दो काम आएगा बाद में थो भाइ जैसे की हमने रिक्वेस्ट करी थी हमारे सब्सक्राइबर्स ने हमने फाम बनाया तो कॉमेंट करके बताना भाइ की फाम हमारा कैसा बना है और आपको कैसा लगा हमारा न्यू फाम फोर मुर्गी यानि चिकिन्स है ना तो अगर अच्छा लगा हो तो उस साथ हमने क्या-क्या चीजे करिए तो वीडियो भी आप पूरी देख लेना मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर दे दूँगा एक बार या आपको आई बटन पर मिल जाएगी और बाकी हमें और भी चैलेंजिस दे सकते हो चैलेंज या सजेशन्स दे सकते हो जो भी आपका मन करें आप दे सकते हो हम ट्राइ करेंगे पूरा करने की आपकी गेम है आपके लिए वीडियो है तो आपका काम तो हमें पूरा करना ही पड़े का तो जितना कोशिश हो चाकिका हम पूरा करने की ट्राइग करेंगे तो भाई ये तो मैंने रख दिया यहां पर और यह चिक अच्छा अभी अंडे में से निकले हैं भाई चिकन्स में काम करता हूं भाई गाड़ी में डाल देता हूं ताकि इनको मैं भी वहीं पर छोड़ दूँ यहां पर खाने पीने का कुछ जुगाड तो है नि जुगाड हमें वहीं से लाना पड़ेगा तो यह भी ठीक है इसको तो मैं बंद कर देता हूं ताकि यह बाहर ना है ना और यह देखो बाई चिकन्स कितने सारे यहां पर मरे पड़े पिग्स अध्य यह भी भार से आगया तो इक काम करेंगे जैसे जैसे चिकन्स होते जाएंगे ना हम इनको ट्रांसफर करते जाएंगे उस वाले अपने फा तब यह निकलते हैं तब मैं एक बाद ट्राइ कर लूँआ हमारे पास आ जाएं मतलब हम इसको ट्रांसफर कर दें इन चिकन्स को पर अंडे फूटे जा रहे हैं बाई बस हो गए बाद सारी चिकन्स होगे बाई रोस्टर मीट और चिकन्स हां ठीक हैं बॉक्स तो बहुत ह जैसे ही यह सब हो जाएगा तो इसको हम एक तरफ रख देंगे और इनको हम इकट्टे बेखेंगे यार बहुत सारे हम पैसे बनाएंगे ना तो हम ट्राइ करेंगे इकट्टे बेचें चीजे तो हमारे जितने ज्यादा से ज्यादा पैसे हो सकता है वो बन जाएं और हम ट् छीज़ उनको sell कर देंगे तो यहां की मूर्गियां तो लगबग हो गई है collect इनको इधरर देता हुआ और कुछ डब Mei मेरे को वहां पे लहां वहां पर भी ले जाने है तो उनका भी मैं यहां पर देता हुआ औरो वहां के जो मुर्गिया हैं,जो मीट बन चुके हैं वू हम डाल देंगे इनमें और उनको भी कलेक्ट करे रख देंगे अभी बेकनाने नहीं है , तो उनको भी हम कलीक्ट करें रखेंगे बस अबी तो और भी काम करना ये वाला घर मैं यहाँ से हटाने वाला हूँ और इस घर की जगा मैं एक यहाँ पे छोटा सा ये स्टोर रूम सा बनाऊँगा जिसमें हम अपने एक वो लगाएंगे किचरन और उसमें हम दुद वगians जैसे हम मीट बङरा बनाते हैं तो भू हम इसमें डालेंगे इसका हम समान निकाल के नया वाला बनाएँगे और घर बड़े वाला घर बनाएंगे चोटे वाले घर से हमारा कुछ काम नहीं होने वाला अब हम बड़े आदमी हो गया है तो बड़ा घर बनाएंगे वाई तो भाई डबे तो मैं कुछ यहां पर रख लिए हैं और बाकी हम ट्राइ करेंगे कि और काम हो जाए असानी से इसको मैं बंद कर देता हूं क्योंकि जब चिकन अंगे बाहर ना घुमने लगे और मुझे पता भी नहीं चलेगा तो डबे तो हमने रख लिए तो इनको मैं लेके चलता उदर क्योंकि हमें वहां के भी चिकन कुछ क्लेक्ट करने हैं अभी और यहां कि आज मैं थोड़ी साफ चिकन पॉर्क चिकन वैसे ज्यादा है नहीं फिर भी हम कलेक्ट करी लेता है और यहां पे कितने सारे हैं चूजे चूजे इसमें घुसे हुए इन्होंने बढा लिया मन्डली इसको बगा दिया विचारे को यल्लो आले को बहार बगा दिया पाई मैंने इतने सारे चोटे- उसका भी आधाल लग जाता है तो घुन्हों करते हैं। इन लोगों ने दोग उन्ना LO gu stir उपको पिंदों कहाे लिए लुक्ता क्यों सब्रों बचोफिया दोग zasad A जुछ में आड़ा अदार है। यह sparो का और भी आटमाना स्बर्देख्ट रहे हैं। अकेले मत रहो चिट जाओगे एक यहां पर आके घूम रहा है खाना तो है भाई खाना पड़ा हुआ है इसको खाना होगा खाई लेगा वैसे यह वाला मेरे को सबसे बड़े लगा घर ऑटोमेटिक वाला यह बिचारा डेड हो गया च्छोटा सा बस इतने ही चिकंस थे ज्या यहां के आसपास की चीजे जो है मैं अचा हां यहां पर भी तो डबे रखे हो हैं भाई किता सही लग रहा है हमारा फार्म यहां से चिकन वाला यहां पर सारे हमने जित्ते भी कूप थे छोटे बड़े सब लगा दी है और छोटे वाले तो मैंने किते एक दो तीन चार पां के करके दुबारा से ना करना पड़े चीजे अब यहां पर चोटा वाला भी मरा पड़ा है और काएं भाई उस तरफ थे थोड़े से यह रहे अब कुछ बीच में यहां पर जो पड़े हुए हैं इनको भी साफ कर लेते हैं अब चोटी वाली ट्रॉली खा आया चोटी वाली ट्रॉली लेकर चलते सात तक कि उस में भी कुछ हम डब्ब रख लें और चोटी वाली ट्रॉली डूंड कि आता हूं वहाई किदर है वह अब रही तिक गई अब यार यह थोड़ा अच्छा सा नहीं लगा इसको कलर भी करना पड़ेगा और चीजे मैं कर लूँ फिर कलर करेंगे और यह कहां टक के बाई पड़े रहें दो य इसको भी मैं उदर छोड़ा आता हूं बड़े की तरफ कि मैं इदर खोड़ेता है ना खाता पीता रहे गा है वह बाहरा गया अब एक घोड़ा भी खरीदना पड़ेगा बड़ा वाला क्योंकि मैंने अब भी वह खरीदा नहीं है जो खरीदा था यार वह तो बेरा तो यह चुखरा साथ Isra A सब्सक्तै अजय हाँ डबबल नहीं भडय गजय हो मैं ले कर भी आजाता हूं और उन में हम फिरनेओं भर देंगे तो इन डबो को जो भर गए हैं, इनको मैं पीछे लगा देता हूं, किसी को पता नी चलेगा, खजाना कहा गड़ा हुआ है, किसी को कुछ बताना नहीं, भै एक मुर्गी यहां गई, मेरे बेड़े अंडे दे दिये, वाह, ये बड़ी गजब की मुर्गी थी, बेड़े तो इसमें हम दोनों तरफ दब्बे कुछ लगा देंगे और घुमते फिरते हम सारे डबो में जो पड़े हुए है ना उनको हम कलेट कर लेंगे साफ सफाई करेंगे आसपास की इन डबो को भी ट्राय करेंगे अच्छे से लगा के रख दें लेकिन बहुत टाइम लगेगा उ चीजों को यानी मरे हुए जानवर को यहां पर हम थोड़ा साफ सफाई रखना चाहते हैं तो उसके लिए हमें यह चीजे कलेट करनी ही पड़ेंगी यार चोटे चोटे पिक कहां कहां जाके मरे मुझे खुद कोई नहीं पता चल रहा यह तो बीच बीच में जब रस्ते मे में दिखेंगे ना तब पता चलेगा यार यहां पर हम बना सकते हैं यार कुछ बहुत-बड़ा बड़ा मैं सूच रहा हूं यहां पे पीग्स का फांबना दूँ एक चारो तरप से एक पीग्स के लिए फाम बना दूँ इकохण से जैक यह सरकल सा लग रहा है ना, इसमें ह नारे बीच में लगा दबने गरेनरी तो जहा हो तक खाना पिना इनका होगा ना वह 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 तक लगा देंगे आपर रहेंगे यह सही लाईगा और यही मैं सोच रहूं करने का दिख गया मेर को यह जगह दिख गई अच्छी ए जगह तो इन यहां पर मैं सही सोच लिया हमने सही दिग्गी जगा अब यहीं करेंगे वाई हम पॉर्क यहीं पर लगाएंगे यानि पॉर्क का जो भी होगा पिक्स का क्योंकि और भी पैसे बनाने हैं तो यह चीज हमें करनी पड़ेगी यानि पॉर्क का एक फार्म हो जाएगा और फिर ह वह ज्यादा नहीं रखेंगे दो गाय दो बुल ऐसे ऐसे रखेंगे एक और पिक दिखा था कहा गया अब यह भी भी यह गूम रहा है अभी भी कोई जिन्दा है अरी ला यह जिन्दा है कोई नियुक्त कर लिया है पता नहीं चल रहा वैसे अभी तो यहां के बाई जो एक और बाकी आसपास में और भी जो पड़े हुए हाँ यह रहे ना इतने सारे तो हाँ एक तो यह रहा चिदा पड़ा है तो इसको भी हम कलेक्ट कर लेते हैं यह भाई इकटे हो रखे है तो इनको भी हम कर लेते हैं अपने बकसे में बंद तो भाई देखो लगबग यहां के जित्ते भी जानवरते दूर दूर तक कोई दिखने रहा हुगा मरा पड़ा हुआ तो वह मैंने साफ कर दिया इधर भी इधर भी अब कुछ शायद रहे गए होंगे तो वह मैं ट्रांसफर कर दूंगा इनके अंदर कोई अंड़ा हुआ नहीं कोई निकला कोई बात नहीं तो यहां पे भी कोई दिखन नहीं रहा और तो भाई यहां पे हो गया है सब कुछ साफ हो गया है तो यह बकेट भकेट भी मैं सब साइड में रख दूंगा और इसको भी मेरे को डिस्ट्रॉय करना पड़ेंगा क्योंकि इनका कुछ काम नहीं लग रहा मेरे को अब तो तो भाई जित्ते भी हमारे आसपास कहते सब मैंने कलेक्टर के बॉक्स में यहां पे घर के पीछे पेल दिये हैं यानि रख दिये सजा के अब जब टाइम आएगा तब हम बेकेंगे अभी मुझे लग निराकीट बेचने का टाइम है और यह बाल्टियां तो मैं साइड मे पेले तो इसको हम कर देते हैं खत्तम यहां किसी काम का और इसको भी हम कर देते हैं खत्तम चलो बस हो गया और यह चीज मैं रख देता हूं ऊधर जाके अपने वेयराउस में अच्छे कट्टार है ना नहीं विल्किंग मशीन अबाई और दो अपने कटर थे वो भी हम रख देंगे वो तो रखे हुए है प्लैंक कटर्स और यह हम इधर रख देता है जब खाम आएगा तब देखेंगे यह बॉक्से जिते सारे एक तरफ कर देता हूँ तो यह बॉक्स हमने कर दिये साइट में और यहां पर भी बहुत सारा साफ सुत्री जगह दिख रही है अब हमें अब हमें बहुत सारी चीजे कर सकते है इधर भी वैसे करने की ज़रूत है नहीं हम क्या कह रहते हैं पिग्स के लिए हमें वह बनाना है तो मैं सबसे पहले तो यहां पर जो आने जाने की जगह हो जाएगी थोड़ी सी साफ हो गई है तो यह हम जो लट्थे हैं इनको हम कर देते हैं साइड में अब ठीक है तो हमें इसकी चारो तरफ बनानी है फैंसिंग तो इसका काम मैं करता हूँ सुबह आके अब यह हो गया टाइम सोने का प्रेखा जब में झांक लड़ी में थाक्टा इसकी ब Major पिरव जगद साइबसे का जब काम में हैं एकटी टारो तो बड्रेश़ कामा cultural कि अबसका हम काम मीं आके तो हम जह हो कि एोसे कि कि अ हम जरब आख हुआ है